Morning everyone, I hope you all are good. तो आज हम हमारा जो थर्ड पार्ट है उसको कंप्लीट कर रहे हैं, यानी कि हम वाटर पॉल्यूशन के बारे में आज पढ़ेंगे। The contamination of water by harmful chemical is called water pollution. तो क्या है हमारा वाटर पॉल्यूशन? जब हम प्रदूषित कर देते हैं किसको, वाटर को, किस तरीके से करते हैं? केमिकल से। हार्मफुल केमिकल्स जब हमारे पानी में आकर के मिक्स हो जाते हैं तो हम कहते हैं इसे क्या, हम इसे कहते हैं water pollution. People throw a lot of waste and plastic in the water bodies like river and seas which pollute the water. यानी कि पॉल्यूशन कैसे होता है? हम जब बहुत सारी हम बॉटल फेंक दी, हमने कचरा फेंक दिया, प्लास्टिक फेंक दिया पानी में, हमें जब प्रदूषित कर दिया हमारा जो भी पानी है, हाँ रिवर्स हैं, तो क्या हो गया कि वहाँ पर हमारा वाटर पॉल्यूशन हो गया। ठीक है। Industries waste is a major source of water pollution. यानी कि ये जो इंडस्ट्रीज़ होती हैं इनका जो गंदा पानी होता है, ठीक है, इनसे निकलने वाला जो भी गंदा पानी होता है फैक्ट्री से, यूज्ड वाटर, वो डायरेक्टली जा कर के जब हमारे नदियों में मिल जाता है तो उससे क्या होता है, उससे पहली बात तो वहाँ पर रहने वाले जो भी जानवर होते हैं, जानवर बोल रही हूँ, जो भी फिशेज होती हैं, जो भी एक्वाटिक एनिमल्स होते हैं, वो मर जाते हैं। हाँ, उनके मरने से क्या होता है कि जो रिवर को साफ़ करने का जो नेचुरल प्रोसेस होता है वो रुक जाता है। इससे हमारा जो रिवर होता है, जो वाटर बॉडी होता है, वो पॉल्यूट हो जाता है ज़्यादा, अब वो क्लीन भी नहीं होता है। ठीक है। The oil spill by the ships also causes water pollution as oil float on water and when it take when it is taken in by the organism. तो क्या होता है कि जो ये ऑयल स्पिल होता है, जब हम जो ऑयल स्पिल का मतलब मैं आपको बता दूं, हमारे जैसे कि हम सभी लोग सॉरी सॉरी तो जैसे कि हम सभी लोग जानते हैं कि हमारे जो देश में है तेल वगैरह जो होता है, कच्चा तेल, वो दूसरे देशों से आता है। तो क्या होता है, ये जो शिप्स होते हैं ये जाते हैं वहाँ पर, वहाँ से भर करके लेकर आते हैं। जब वो वहाँ से आ रहे हैं तो वो समंदर के रास्ते से आते हैं। कभी-कभी क्या होता है कि शिप में हल्का सा होल या कोई भी डिफेक्ट होने के कारण ये जो ऑयल जो आ रहा होता है, कच्चा तेल आता है, वो हमारे समंदर में ही बह जाता है। उससे क्या होता है कि वो तेल, जैसे कि हम जानते हैं पानी में कभी मिक्स नहीं होता है, तो वो तेल जो होता है वो ऑयल, वो फर्स्ट लेयर जो होती है एक लेयर बना देता है। उससे क्या होता है कि जो एनिमल्स होते हैं, जो कि एक्वाटिक एनिमल्स होते हैं, उनको एयर नहीं मिलती, उनको धूप नहीं मिलती, जिससे कि वो उनकी डेथ हो जाती है। ठीक है, यानी कि ऑयल स्पिल से जो एक्वाटिक एनिमल्स हैं उनकी डेथ हो जाती है। Through the inhalation inhalation and ingestion और externally through the skin exposure the poison constituents causes death of the marine life. Marine life का क्या मतलब है? जो पानी में रहने वाले जानवर हैं। ठीक है, तो steps to prevent water pollution, कैसे हम वाटर पॉल्यूशन को रोक सकते हैं। यूज़ वाटर वाइजली, मतलब हम अच्छी तरीके से पानी को यूज़ करें, बर्बाद ना करें। Do not throw rubbish and garbage in the water bodies. Water bodies जो जैसे रिवर हो गया, पॉन्ड हो गया, लेक हो गया, इन सब जैसे जगहों पर हमें गार्बेज वगैरह नहीं फेंकना चाहिए, ठीक है। तो ये आज हमने किसके बारे में पढ़ा, आज हमने आ, हमारा वाटर पॉल्यूशन के बारे में पढ़ा। अब हम पढ़ेंगे land pollution. Land pollution is the degradation और this, uh, destruction of earth surface and soil. Land pollution क्या है, जब हम हमारी जो, अ, अर्थ की जो सरफेस है सॉइल, उसको जब हम, अ, डिग्रेडेट मतलब उसकी क्वालिटी को ख़राब कर देते हैं सॉइल की, तो उससे हमारा लैंड पॉल्यूशन हो जाता है। There are many factor that are responsible for land pollution such as deforestation, soil and soil erosion and overcrowded landfill, industrialization and construction activities etcetera. These are cut down, trees are cut down for construction purpose, leading to the deforestation and soil erosion. तो हमारा, अ, सॉइल लैंड पॉल्यूशन हमने देख लिया क्या होता है कि जब भी हमारा जो लैंड है उसकी जब क्वालिटी ख़राब हो जाती है, ठीक है, डिस्ट्रक्ट हो जाती है वो, तो हम उसे लैंड पॉल्यूशन कहते हैं। अब ये किन कारणों से होता है, ये इनके जो मेन कारण है वो है डिफॉरेस्टेशन एंड सॉइल इरोजन, ठीक है। सॉइल इरोजन से हमारा जो सॉइल की जो क्वालिटी होती है वो ख़राब हो जाती है। एक और रीज़न है ओवर क्राउडेड लैंडफिल, यानी कि जब बहुत ज़्यादा कचरा एक जगह इकट्ठा हो जाता है तो भी हमारा ये लैंडफिल का प्रॉब्लम हो जाता है, ठीक है। लैंडफिल मतलब बेसिकली क्या होता है कि जब हम कोई खाली जगह होती है उस पर हम कचरा लाकर डालते रहते डालते डालते उसको लैंडफिल कहने लग जाते हैं, ठीक है। इंडस्ट्रियलाइजेशन, अब जो इंडस्ट्रीज़ वगैरह खड़ी होती हैं वहाँ पर क्या होता है, वो बहुत सारा, अ, चीज़ें होती हैं वहाँ पर ना, केमिकल्स वगैरह होते हैं, अ, वेस्ट होते हैं, तो उससे क्या होता है कि वहाँ की जो सॉइल होती है उसका, अ, डिस्ट्रक्शन हो जाता है। सेम एज कंस्ट्रक्शन एक्टिविटीज़ में भी यही होता है, ठीक है। अब हम इसको रोक कैसे सकते हैं, how to prevent this, we should follow the three R S rule, यानी रिड्यूस, रीयूज एंड रिसाइकिल, ठीक है। हम अगर थ्री आर को यूज़ करें, उसको फॉलो करें, यानी कि हम हमारे जो भी कचरे हैं हम उनको कम से कम निकालें, हम प्लास्टिक को बार बार यूज़ करें, ठीक है, और रिसाइकिल करें, ठीक है। उसको हम जो भी हम फेंक रहे हैं इस तरीके से फेंकें कि वो उसको हम रिसाइकिल कर सकें, ठीक है। Use refill instead of buying a bottle as this will reduce the garbage and, and, and energy in the manufacturing, ठीक है। तो हम जैसे कि कहीं पर भी जाते हैं दस रुपए की बॉटल खरीद लेते हैं, हमारे पास अगर बॉटल है तो हम क्या कर सकते हैं, उस बॉटल को दोबारा से पानी भर सकते हैं और इस तरीके से हम एक और प्लास्टिक की बॉटल खरीदने से रुक सकते हैं और पॉल्यूशन कम कर सकते हैं। Buy only when you need, कुछ भी कभी तभी खरीदना ऐसा जो जब ज़रूरत हो। Do not litter on the ground, मतलब कहीं पर भी फेंकना नहीं है उसको, ठीक है। Reuse the plastic and Glass jar and container of the storage purpose. ये जो स्टोरेज पर्पस के लिए जो प्लास्टिक की बॉटल वगैरह है इनको हम यूज़ कर सकते हैं, ठीक है, कंटेनर की तरीके से। तो ये हमारा क्या है, लैंड पॉल्यूशन था, इसको हम किस तरीके से रोक सकते हैं। Under water noise pollution is an intense human generate noise in marine environment. It cause, it is caused by the use of explosive oceanographic experiment, geophysical research and underground construction, uh, ship traffic etcetera. तो ये क्या है, अंडरग्राउंड नॉइस पॉल्यूशन, यानी कि हमारे जो भी हम कंस्ट्रक्शन की एक्टिविटीज़ करते हैं, ड्रिलिंग वगैरह करते हैं, शिप्स वगैरह, उससे क्या हो रहा है कि जो मैराइन एनिमल्स जो कि हैं उन तक नॉइस की जो पॉल्यूशन है ये वहाँ तक पहुँच पा रहा है, ठीक है, जो कि वहाँ के लिए हार्मफुल है, ठीक है, क्योंकि जो मैराइन एनिमल्स होते हैं वो बहुत ही ज़्यादा कह सकते हो नाजुक होते हैं, ठीक है। तो चलिए आज हमने लैंड पॉल्यूशन कवर किया, नेक्स्ट वीडियो में हम नॉइस पॉल्यूशन को करेंगे। Till next video, bye bye everyone, take care.